में तीन क्वेश्चंस का डिफरेंस आ रहा है। दो क्वेश्चंस के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि एक क्वेश्चन को बोनस माना है एनटीए ने, जो फिजिक्स का क्वेश्चन है, बायोलॉजी का क्वेश्चन है उसके दो ऑप्शन दिए हैं, और एक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है उसको चेंज कर दिया है, उसके आंसर को चेंज कर दिया है चैलेंज के बाद में। तो इसमें तकरीबन स्टूडेंट्स को ये 12 मार्क्स का डिफरेंस रहेगा, वो अप डाउन होंगे इसमें। तो किस किस कैंडिडेट्स को कितना बोनस मिलेगा, वो कौन से क्वेश्चन है उसके बारे में हम बता देते हैं। तो जो केमिस्ट्री का क्वेश्चन था हीलियम का, उसका पहले चैलेंज से पहले आंसर वन दिया गया था इसमें, लेकिन अभी इसको करेक्ट कर दिया गया है आंसर टू के साथ में, यानी कि इसका अभी आंसर टू दिया है। तो जिन कैंडिडेट्स का इसका आंसर टू सही है उसके चार मार्क्स मिलेंगे उनको। अगर इन्होंने वन या फिर अन्य आंसर दिया है तो माइनस वन मार्क्स मिलेंगे। तो एक चार मार्क्स का डिफरेंस यहां पर आ रहा है जो आंसर की चैलेंज के बाद में आई है प्रोविजनल आंसर की आंसर की उसमें। इसके बाद में दूसरे क्वेश्चन को मैंने बता दिया है, फिजिक्स का ये क्वेश्चन है, ये भी बोनस हो गया है। इसका पहले आंसर फोर दिया गया था, लेकिन ये क्वेश्चन गलत होने की वजह से इस क्वेश्चन को बोनस दे दिया गया है इसको। इसके बाद में नेक्स्ट हम डीएनए की बात करते हैं, स्टेप्स ऑफ डीएनए के। तो इसका पहले आंसर टू दिया गया था और अभी जो इसका आंसर दिया गया है टू और फोर आंसर दिया गया है इसमें। अभी काफी सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट है कि क्या जिन कैंडिडेट्स ने चैलेंज नहीं किया है उनको भी बोनस मार्क्स मिलेंगे? तो इसके लिए आंसर है हाँ। ये जो आंसर की अभी आई है प्रोविजनल आंसर की चैलेंज के बाद में, यही फाइनल होगी, चाहे किसी स्टूडेंट ने चैलेंज किया हो चाहे नहीं किया हो, जो बोनस मार्क्स हैं सभी को मिलेंगे। और इसी आंसर की के अकॉर्डिंग ही आप अपना स्कोर कैलकुलेट कर लें, इसी आंसर की के अकॉर्डिंग ही Result तैयार किया जाएगा। तो ये तीन क्वेश्चंस का डिफरेंस आ रहा है जो चैलेंज से पहले आंसर की जारी की गई थी और जो अभी प्रोविजनल आंसर की जारी की गई है उसमें तीन क्वेश्चन का इसमें फेर बदल हुआ है। बाकी सारे आंसर एज it is हैं, किसी भी आंसर का कोई चेंज नहीं है इन तीन क्वेश्चंस के अलावा। तो आप एक बार एनटीए की वेबसाइट, जो नीट की वेबसाइट है, उससे अपने कोड की आंसर की डाउनलोड कर लें और उसके अनुसार अपना स्कोर कैलकुलेट कर लें, वही स्कोर फाइनल होगा और Result उसी स्कोर में आपको देखने को मिलेगा, उतना ही स्कोर Result में देखने को मिलेगा। तो ये जानकारी थी कि क्या डिफरेंस है चैलेंज से पहले और चैलेंज के बाद में आंसर की में, उसके बारे में ये मैंने आपको बताया है इसमें। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।